दोस्तों UT 69 के नाम से एक मूवी आई है थिएटर में, starring Raj Kundra, Sadanand Patil, Anand Alkunte in lead role, जिसको मैंने देख लिया है दिल और दिमाग पर पत्थर रखकर। वो क्यों, ये आपको वीडियो में पता चलेगा। तो कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं। क्या ये मूवी आपको एंटरटेन करती है? ना। क्या ये मूवी बिंज वॉच है? ना। और क्या इस मूवी के लिए थिएटर में जाना वर्थी है? ना भाई ना। तो बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है अशोक खोखर और आप देख रहे हैं Khokhars Review Point. दोस्तों यह मूवी एक सच्ची घटना के ऊपर आधारित है। Raj Kundra को तो आप सब लोग जानते ही होंगे, जो मशहूर बिजनेसमैन और शिल्पा शेट्टी के हस्बैंड है। बस ये समझ लीजिए कि यह मूवी Raj Kundra की बायोपिक है, जिससे वो बॉलीवुड में डेब्यू कर रहे हैं। एनीवे बात करते हैं मूवी की। दोस्तों कहानी के बारे में बिल्कुल भी स्पॉइलर नहीं दूंगा, बस यही बोलूंगा, जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि Raj Kundra पोर्नोग्राफी मामले में गिरफ्तार हो गए थे। इनफैक्ट वो जेल चले गए थे, जहां पर उनको तिरसठ दिन जेल में रहने के बाद बेल मिल भी गई थी। और जेल में उन्हें किन किन मुश्किलों का सामना करना पड़ा, ये सब कुछ आपको मूवी में देखने को मिलेगा। दोस्तों ऐसी फिल्में हम पहले भी कई बार देख चुके हैं जो जेल या जेल कैदियों के ऊपर बनी हुई है, जैसे लखनऊ सेंट्रल जेल या फिर क्रिमिनल जस्टिस, जिसमें जेल के अंदर की मुसीबतों को दिखाया गया है। बात करें परफॉर्मेंस की तो दोस्तों Raj Kundra की परफॉर्मेंस में कोई खास दम नजर नहीं आया मुझे। हालांकि ये मूवी उन्होंने खुद अपने ऊपर ही बनाई है, जिसमें वो खुद हीरो है, लेकिन उनके एक्सप्रेशन और बॉडी लैंग्वेज सिचुएशन के हिसाब से बिल्कुल भी मैच नहीं हो रहे थे भाई। और मूवी में जो सपोर्टिंग कास्ट है ना, उनका काम मुझे ठीक ठाक लगा, स्पेशली पुलिस वालों का। यानी कि परफॉर्मेंस वाइज यह मूवी ओके ओके ही है, जो आपको डिसअपॉइंट भी कर सकती है भाई। बात करें पॉजिटिव की तो दोस्तों मूवी की कहानी ओरिजिनल है और जिस तरह से उसे प्रेजेंट किया गया है ना, नो डाउट वो काम बहुत अच्छा लगा मुझे। जेल के अंदर एक सेलिब्रिटी को किस तरह की दिक्कतें आती है, स्पेशली जब वो जनरल कैदियों के साथ उनकी बैरक में रह रहा होता हो और उन कैदियों का क्या रिएक्शन होता है, इन सबको बहुत ही अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया गया है। बात करें नेगेटिव की तो दोस्तों मूवी में सिर्फ उन तिरसठ दिनों की कहानी दिखाई गई है जब Raj Kundra जेल में थे। जेल में खाना खराब है, टॉयलेट साफ नहीं है और पुलिस वाले फट्टे मार रहे हैं, जो इससे पहले भी हम कई फिल्मों में देख चुके हैं। फिर इन सीन्स को इतना लंबा क्यों खींचा गया है भाई? यानी कि यह मूवी Raj Kundra ने सिर्फ अपनी इमेज को साफ करने के लिए बनाई है भाई, जिससे पब्लिक की सहानुभूति मिल सके उनको कि भाई बेचारा इतना बड़ा आदमी जेल चला गया, निर्दोष है। लेकिन भाई वो किस केस में जेल गए थे और उस केस में कितनी सच्चाई थी, इस सब के ऊपर बिल्कुल भी फोकस नहीं किया गया है। मतलब यह है कि पूरी की पूरी मूवी में जेल सीन ही दिखाए जाएंगे आपको, जेल के बाहर का एक भी सीन देखने को नहीं मिलेगा। मूवी का स्क्रीन प्ले भी स्लो फील होता है, जो आपको बोर कर सकता है। दोस्तों मूवी की लेंथ एक घंटा पचपन मिनट के आसपास है, जिसको थोड़ा और छोटा किया जा सकता था, लेकिन मूवी में जबरदस्ती आइटम सॉन्ग्स घुसाकर मूवी को लंबा खींचा गया है। और दोस्तों Raj Kundra ने तिरसठ दिन जेल में बिताए हैं और वहां पर उन्होंने बहुत दिक्कतें झेली भी है, लेकिन उसके बाद भी बंदे का सौ ग्राम वेट भी कम नहीं हुआ भाई, हद है यार। क्यों देखे दोस्तों, बस इतना ही कहना चाहूंगा कि अगर आपको जेल, जेल ब्रेक या फिर कैदियों के ऊपर बनने वाली फिल्में पसंद है जो एक रियल इंसिडेंट के ऊपर बेस्ड हो, तो आप इस मूवी की तरफ जा सकते हो। रही बात पेरेंटल गाइडलाइन की, तो मूवी में कोई भी एडल्ट सीन नहीं है। हाँ थोड़े बहुत वल्गर वर्ड है अगर उनसे प्रॉब्लम नहीं है तो आप ये मूवी फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों अगर एक लाइन में मुझे इस मूवी का रिव्यू करना हो तो बस मैं यही कहूँगा, आपने गणपत मूवी देखी है ना, जब आप उसको झेलने का रिस्क उठा सकते हो तो यह मूवी तो गणपत से कुछ ना कुछ अच्छी ही निकलेगी। मेरी तरफ से मूवी को 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार। बाकी इसकी कमजोर कहानी और स्लो स्क्रीन प्ले के लिए 2.5 स्टार तो आराम से काटा जा सकता है। तो दोस्तों ये था मेरा रिव्यू मूवी UT 69 के ऊपर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।